हेलो दोस्तों, koodkala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो जो मैं लाई हूँ ये दो पार्ट में होगी, एक आज पोस्ट होगी और एक कल पोस्ट होगी। और आज मैं बनाने वाली हूँ इस वीडियो का पहला पार्ट, यानी कि हम बनाएंगे Laddu Gopal जी के लिए एक singhasan. बहुत ही इजी singhasan है और इसकी खासियत ये है कि आप इसको किसी भी साइज़ में बना सकते हैं, यानी कि पूरा जो अरेंजमेंट है आज और कल की वीडियो का मिला के आप ज़ीरो नंबर के गोपाल जी से लेके और कितने भी बड़े गोपाल जी के लिए बना सकते हैं। तो आज का singhasan बहुत ही इजी है, बहुत ही जल्दी बनने वाला है और इसकी अगला पार्ट आएगा कल, जिसमें मैं आपको बताऊंगी उसके फ्रंट में एक बहुत ही खूबसूरत सा झरोखा बनाना, जैसे कि जयपुर साइड में अगर आपने देखा हो कभी श्रीनाथ जी के टेम्पल में जिस तरीके के झरोखे बने रहते हैं, कुछ कुछ उस तरीके का। तो वो पार्ट मैं वीडियो का कल आपको बनाना सिखाऊंगी। आज के पार्ट में सीखते हैं singhasan. तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं।
तो इस singhasan को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए थर्माकोल के पीसेस। तो जितना ऊंचा आपको बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप थर्माकोल के पीसेस ले लीजिए। साथ में चाहिएगा कार्डबोर्ड। और देखिए इस तरीके से हमने तीनों चीज़ों को आपस में चिपका लिया है। तो यहाँ पर आप फेविकॉल का यूज़ करिए थर्माकोल को आपस में जोड़ने के लिए और साथ में कार्डबोर्ड को जोड़ना है। अब इसके ऊपर चिपकाना है हमें कोई सुंदर सा कपड़ा। तो मुझे प्लेन कपड़ा इस पर चिपकाना था, मैंने यहाँ पर शनील का कपड़ा चिपकाया है और बैक साइड में आप कोई बुकरम की शीट चिपका दीजिए। अब इस तरीके से पीछे हमें इसके एक सपोर्ट देना है, तो उसके लिए हमने फिर से एक कार्डबोर्ड का पीस लिया और उसके ऊपर अपनी शनील का पीस और बुकरम लगाकर इस तरीके से उसको रेडी कर लिया। और उसके बाद हम अपने इस जो हमने नीचे का बेस तैयार किया है इसके पीछे अपने सपोर्ट को कुछ इस तरीके से लगा देंगे। उसके बाद हमें दो बनाने हैं गोल वाले तकिए, जिनको मसंद भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे और एक बनाना है कुशन, तो इसको चकोर बनाकर इसका तीन तरफ से सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जो मसंद बनाने हैं उसमें हमने एक सिलाई की है और एक तरफ से हम सुई धागे से कच्चा करके उसको खींच देंगे तो वो जैसे गोलाई जैसी सी शेप आती है वैसी सी आपकी शेप आ जाएगी। उसके बाद इसको हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद इसके अंदर भरेंगे हम फाइबर, और फाइबर भरने के बाद फिर से वहाँ पर कच्चा करके और उसके मुंह को जो है बंद करेंगे। तो बिल्कुल जो हमारे गोल वाले मसंद होते हैं, गोल वाले जो कुशन होते हैं, उसके तरीके से आपका ये जो कुशन है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये पॉलीफाइबर आप इसमें भर सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पर कॉटन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखिए इस तरीके से भर लिया इसको और ऊपर से फिर सुई धागे की हेल्प से इस तरीके से इसको खींच कर और जो है तैयार कर लेंगे। तो ऐसे ही हमें अपने दोनों मसंद जो हैं वो तैयार कर लेने हैं। एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके निकाल देंगे कैंची की हेल्प से।
ये काम आप सुई धागे से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पर हमें उसमें थोड़ी सी चुन्नट जैसा देना है, कच्चा टाँका मिला के, तो यहाँ पर आपका चिपकाने से उतना अच्छा काम नहीं बनेगा। कुशन तैयार करने के लिए इसके अंदर हमने पॉलीफाइबर भर ली और ऊपर से इसका मुंह जो है वो सिल दिया। अब यहाँ पर हमने कुशन के अंदर जो है बहुत कम पॉलीफाइबर भरी है और देखिए उसके बाद इस तरीके से चकोर चकोर इसके अंदर सिलाइयाँ हमने लगा दी हैं। तो ये हमारा जो है ना डिज़ाइन बन जाएगा इस कुशन का, जो हमें सपोर्ट के आगे रखना है। तो यहाँ पर हमने पूरे पहले किनारों पर इसके एक लेस लगा दी है। उसके बाद जो सिलाइयाँ की हैं हमने वहाँ पर हम इस तरीके से इस लेस को पूरा का पूरा लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारी जो है ये गद्दी तैयार हो जाएगी। तो आप इसको चाहें तो गद्दी की तरीके भी से भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो पीछे बैक के सपोर्ट में भी आप इसको रख सकते हैं। अब जो कुशन हमने बनाए थे, मतलब जो मसंद हमने बनाए थे, उनके ऊपर भी हमें अपनी ये गोटा पट्टी वाली जो तिकोनी लेस है इसको इस तरीके से लपेटना है। आप चाहें तो आप प्लेन भी छोड़ सकते हैं, आप चाहें तो इस पूरे singhasan को आप किसी ब्रोकेड के कपड़े से भी बना सकते हैं। और फ्रंट में थोड़ा सा और सुंदर दिखाने के लिए यहाँ पर इस तरीके के आप गोल पैचेस लगा सकते हैं। तो ये सब कुछ आप पर डिपेंड करता है कि आपको कितना हैवी या कितना लाइट बनाना है। मैं ये जो पूरा का पूरा singhasan का सेट है ये अपने जो फ्रंट का हमने द्वार बनाया है उसके अकॉर्डिंग बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर इसको अधिकतर प्लेन रखा है और सिर्फ गोटा पत्ती की लेस से जो है इसमें डिज़ाइनिंग की है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने पीछे अपना कुशन लगा लिया और दोनों साइड में हम जो है अपने गोल तकियों को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर हम अपने गोपाल जी को जो है बिठा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने फ्रंट में भी देखिए इस तरीके से एक लेस जो है वो लगा दी है। अब आप चाहें तो यहाँ पर नीचे भी इस तरीके से गद्दी रख सकते हैं और चाहें तो आप पीछे भी इसको लगा सकते हैं। और साइड में रखेंगे हम अपने ये कुशन और यहाँ पर हम अपने गोपाल जी को बिठा सकते हैं। तो ये देखिए कैसे आपका सुंदर सा जो singhasan है वो बहुत ही जल्दी आपका जो है रेडी हो जाएगा। ये इतना इजी singhasan है दोस्तों कि ये तो आप किसी भी भगवान के लिए भी बना सकते हैं अपने, जैसे कि लक्ष्मी गणेश जी के लिए या और भी किसी डाइटीज़ के लिए आप बनाना चाहें तो। तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपको एक छोटी सी चीज़ और सिखा देती हूँ बनाना, क्योंकि ये भी हमारी कल की वीडियो को कंप्लीट करेगी। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर कमल के फूल की ड्राइंग बना ली है, जो हमारे शादी के कार्ड आते हैं उनके ऊपर। अब इसको हमें कलर करना है, तो कलर करने से पहले मैंने जो पेंसिल के निशान थे उनको अच्छे तरीके से इरेज कर दिया है और यहाँ पर मैंने वाइट में थोड़ा सा रेड मिलाया है, हल्का सा पिंक बनाया है इसको। और उसके बाद हमें अपने इस कमल के फूल में जो है इस तरीके से कलरिंग करनी है। तो मैंने पहले आ, मिक्स जो किया है ना वो बिल्कुल एकदम से पिंक नहीं किया, मतलब उसको मिक्स किया है पर पूरा मिक्स नहीं किया। तो देखिए उस तरीके से अगर आप कलर करेंगे ना तो आपके पत्तियों में ऑटोमेटिकली शेड आ जाएगी। और पूरा कलर करने के बाद उसके बाद मैंने उसी कलर में हल्का सा रेड और मिलाया, थोड़ा सा डार्क पिंक बना लिया उसका और उसके बाद इस तरीके से उसकी आउटलाइन कर दी। आउटलाइन करने के बाद जब ये गीला ही रहा तो तब मैंने हल्का सा वाइट लिया और उसके बाद देखिए इस तरीके से नीचे से ऊपर की तरफ इसमें पत्तियों में जो है वो मैंने शेडिंग दे दी। तो इस तरीके से आपके ये जो फूल हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे। पिछवाई का कुछ भी आप डेकोरेशन करते हैं तो उसमें इस तरीके के फ्लावर्स आप बना सकते हैं। अब इसको जो है सूखने रख देंगे। सूखने के बाद आप चाहें तो इस पर वार्निश कर सकते हैं। जो एक्रेलिक कलर्स की वार्निश आती है वो अलग आती है। उसके बाद अब हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करेंगे। तो इसको डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी पर्ल की चेन का। तो पर्ल की चेन इस तरीके की आपको क्राफ्ट की शॉप पर मिल जाएगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप छोटे-छोटे मोती भी यहाँ पर लगा सकते हैं हाफ कट वाले। तो मैंने यहाँ पर ये पर्ल की चेन का यूज़ किया और इस तरीके से आपको दो कमल के फूल तैयार करने हैं जो कल की वीडियो में काम आएंगे।
तो दोस्तों कैसा लगा पहला पार्ट, है ना इजी? अच्छा लगा हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और पहली बार चैनल पर आए हैं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए। सारी वीडियोस एकदम फ्री हैं आपकी जन्माष्टमी को एकदम चमकदार बनाने के लिए।